आज का टॉपिक है best ETFs in 2024 for investment and trading. आगे बढ़ने से पहले अगर आप नए हो मेरे चैनल पर, पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मैं हर हफ्ते personal finance, stock market and mutual funds के बारे में ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहता हूँ। तो अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो आज ही मेरी फैमिली का हिस्सा बन जाओ एंड पोस्ट नोटिफिकेशन बेल भी ज़रूर ऑन कर देना ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो अपडेट आपसे मिस ना हो। best ETFs के ऊपर मैंने पिछले साल भी एक वीडियो बनाया था जिसको आप सभी ने काफ़ी ज़्यादा अप्रिशिएट किया। आज के वीडियो में मैंने बहुत सारे नए ETFs इंक्लूड किए हैं जो पिछले वीडियो में इंक्लूडेड नहीं थे। साथ ही लास्ट वीडियो में हमने डेट ETFs के ऊपर ज़्यादा बात नहीं की थी, तो आज के वीडियो में डेट ETFs पर भी पूरा डिस्कशन करेंगे और सारी कैटेगरीज में जितने भी अच्छे ETFs हैं जिनको आप Trading और इन्वेस्टमेंट के लिए कंसिडर कर सकते हो उन सभी के बारे में भी हम जानेंगे। काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है, बिना स्किप किए पूरा वीडियो देखना। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि कौन सी कैटेगरीज के ETFs अवेलेबल हैं इंडिया में, यानी कि कितने टाइप के ETFs अवेलेबल हैं। तो पहला है index ETFs, then sector ETFs, commodity ETFs, global ETFs और डेट etf। तो ये पांच मेन कैटेगरीज हैं और इन सारी कैटेगरीज का रिस्क फैक्टर डिफरेंट है। तो इन्वेस्टमेंट का डिसीजन लेने से पहले आपको अपना risk profile and time horizon पता करना होगा ताकि आप अच्छे से डिसीजन ले पाओगे कि आपको कौन से etf में अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर कौन से etf में ट्रेड करना चाहिए। अब ETFs के नेम्स डिस्कस करने से पहले मैं आपको बता दूं कि कौन से इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स मैंने कंसिडर किए हैं ये सारे ETFs को शॉर्टलिस्ट करते वक्त। So the first is lowest expense ratio. सारे ETFs ऐसे हैं जिनका एक्सपेंस रेशियो काफ़ी कम है। Second is high liquidity. ETF में मेजोरिटी टाइम्स लिक्विडिटी के इश्यूज आते हैं। जिन ETFs के अंदर Trading वॉल्यूम काफ़ी कम होता है वहाँ पर स्लिपेजेस काफ़ी ज़्यादा देखने मिलते हैं और उसकी वजह से आपको इश्यूज फेस करने पड़ सकते हैं बाय और सेल करते वक्त। तो सारे ETFs मैंने ऐसे ही कंसिडर किए हैं जिनका लास्ट 365 डेज़ का एवरेज Trading वॉल्यूम काफ़ी ज़्यादा है या फिर उनकी कैटेगरी के अंदर सबसे ज़्यादा है, ऐसा आप कह सकते हो। तो सारे ETFs ऐसे ही हैं जिनमें आपको लिक्विडिटी इश्यूज बिल्कुल भी नहीं आने वाले। And third parameter is lowest tracking error. जितने भी ऐसे ETFs इंक्लूडेड हैं हमारे लिस्ट में जो किसी ना किसी बेंचमार्क इंडेक्स को फॉलो करते हैं, वहाँ पर आपको थोड़ा बहुत ट्रैकिंग एरर देखने मिल सकता है, जिसका मतलब कि भले ही वो एक बेंचमार्क इंडेक्स को फॉलो कर रहा है कोई भी etf, लेकिन उसके रिटर्न्स उस बेंचमार्क इंडेक्स जितने सेम टू सेम नहीं होने वाले। यहाँ पर थोड़ा बहुत ट्रैकिंग एरर भी आता है। बस ये ट्रैकिंग एरर ज़्यादा नहीं होना चाहिए, अगर ज़्यादा होगा तो वो बेंचमार्क इंडेक्स के कंपैरिजन में आपको काफ़ी कम रिटर्न्स मिल सकते हैं। तो ये ट्रैकिंग एरर जितना कम हो उतना ही बेटर है आपके लिए। सारे ETFs के नेम्स के साथ साथ मैं आपको उनके स्क्रिप्ट कोड्स भी बता दूंगा, जिससे आपके लिए आसान हो जाएगा वो etf को ढूंढना। सिर्फ वो स्क्रिप्ट कोड आपको जाकर अपने डीमैट अकाउंट में सर्च करना है एंड आप सीधा ट्रेड या फिर इन्वेस्ट कर सकते हो। आप में से जो लोग कंप्लीट बिगिनर्स हैं एंड ETFs के बारे में ज़्यादा नॉलेज नहीं है तो आप जाकर मेरा इंडेक्स वर्सेस ETFs वाला वीडियो ज़रूर देखना, लिंक आपको आई बटन पर मिल जाएगा। उसमें मैंने काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट चीज़ें डिस्कस करी है जो आपको पता होनी चाहिए। So let's discuss our first category which is index ETFs।
इसमें मैंने मार्केट कैप के बेसिस पर जो हमारे तीन इंपॉर्टेंट कैटेगरीज है, large cap, mid cap, small cap, वो वाले ETFs तो इंक्लूड किए ही हैं, लेकिन उसके साथ साथ मैंने थीमेटिक ETFs भी इंक्लूड किए हैं। थीमेटिक ETFs वो होते हैं जो पर्टिकुलरली किसी भी थीम को फॉलो करते हैं, जैसे कि सिर्फ वैल्यू स्टॉक्स का एक ETF हो सकता है या फिर सिर्फ मोमेंटम स्टॉक्स का एक ETF हो सकता है। तो इस तरीके के जो अच्छे थीमेटिक ETFs हैं उन सभी को भी मैंने इंडेक्स ETFs में इंक्लूड किया है। बात करें लार्ज कैप कैटेगरी की तो उसमें best etf है निप्पॉन इंडिया निफ्टी फिफ्टी बीज ETF। इसका स्क्रिप्ट कोड आपको यहाँ पर दिख जाएगा। मिड कैप कैटेगरी के अंदर मिड वन फिफ्टी बीज जो कि है Nippon India ETF Nifty mid cap one fifty. Small cap category के अंदर जो ETF है वो है H D F C Nifty small cap two fifty ETF। इन तीनों के ही आप वन ईयर के रिटर्न्स देख सकते हो। पिछले एक साल में काफ़ी अच्छी खासी बुल रैली रही है और इन सभी के रिटर्न्स काफ़ी अच्छे रहे हैं। जिन ETFs के अंदर आपको थ्री ईयर एंड फाइव ईयर के रिटर्न्स नहीं दिख रहे हैं वो डेटा अवेलेबल नहीं है क्योंकि ये सारे ETFs recently ही लॉन्च हुए हैं। तो जो जो ETFs पाँच साल पहले से है एग्जिस्ट करते हैं उन सभी के अंदर आपको थ्री इयर्स और फाइव इयर्स के रिटर्न्स भी देखने मिल जाएंगे। अब बात करते हैं थीमेटिक ETFs की। इसके अंदर अगर आपको पर्टिकुलरली PSU कंपनीज वाला कोई ETF चाहिए जहां पर पूरा PSU कंपनीज का बास्केट हो, तो वहां आप कंसिडर कर सकते हो CPSE ETF। यहाँ पर आपको सारी वही कंपनीज देखने मिलेगी और जैसा कि आपको पता है पिछले एक साल में PSU कंपनीज ने ज़बरदस्त रैली दिखाई है। इस ETF का आप लास्ट वन ईयर के रिटर्न्स देखोगे तो 102 परसेंटेज के रिटर्न्स हैं जो फिनोमिनल है। बट साथ ही आपको ये पता होना चाहिए कि past returns do not guarantee future returns. जैसे रिटर्न्स पिछले साल में बने हैं वैसे ही सेम आने वाले सालों में भी बनेंगे, उसकी कोई गारंटी नहीं है। तो इन्वेस्ट करने से पहले ये चीज़ दिमाग में ज़रूर रखना। अब अगर आपको एक ऐसा ETF चाहिए जिसके अंदर सारे अच्छे अल्फा वाले स्टॉक्स इंक्लूडेड हो तो उस केस में आप कंसिडर कर सकते हो ICICI का अल्फा लो वोलेटिलिटी थर्टी ETF। इसका स्क्रिप्ट कोड आपको यहाँ पर दिख रहा है। इसके लास्ट वन ईयर के रिटर्न्स 55 परसेंटेज रहे हैं और थ्री ईयर के रिटर्न्स 90 परसेंटेज रहे हैं, जो काफ़ी अच्छे हैं। अगर आपको मोमेंटम वाला बास्केट का कोई ETF चाहिए जिसके अंदर सारे मोमेंटम स्टॉक्स इंक्लूडेड हो तो उसके अंदर आप कंसिडर कर सकते हो मो मोमेंटम, जो मोतीलाल ओसवाल का निफ्टी 200 मोमेंटम 30 ETF है और इसके भी पिछले वन ईयर के रिटर्न्स 65 परसेंटेज रहे हैं। अगर आपको ऐसा कोई ETF चाहिए जिसके अंदर सारे डिविडेंड वाले ही स्टॉक्स इंक्लूडेड हो तो उस केस में आप कंसिडर कर सकते हो निप्पॉन इंडिया का निफ्टी डिविडेंड अपॉर्चुनिटीज 50 ETF। इसका स्क्रिप्ट कोड भी आपको यहाँ दिख रहा है। इसके लास्ट वन ईयर के रिटर्न्स रहे हैं 50 परसेंटेज, जो काफ़ी अच्छे हैं। और बात करें लास्ट थीमेटिक ETF की तो वो है इंडिया मैन्युफैक्चरिंग। अगर आपको सारे ऐसे स्टॉक्स चाहिए जो इस थीम के ऊपर बेस्ड हो तो उस केस के अंदर आप कंसिडर कर सकते हो Mirae Asset Nifty India manufacturing ETF। इसके लास्ट वन ईयर के रिटर्न्स रहे हैं 47 परसेंटेज। सो पिछले एक साल के टाइम होराइजन में तो इन सारे ETFs ने ज़बरदस्त रिटर्न्स जनरेट करके दिए हैं, लेकिन जब आप इन्वेस्ट करते हो तब सिर्फ पास्ट वन ईयर के रिटर्न्स नहीं कंसिडर करने चाहिए, आपको लॉन्ग टाइम होराइजन के हिसाब से रिटर्न्स को जज करना चाहिए। यहाँ पर हमारे पास लॉन्ग टाइम होराइजन में सिर्फ दो ETFs के रिटर्न्स अवेलेबल हैं।
निफ्टी बीस के फाइव ईयर के रिटर्न्स है वन हंड्रेड एंड इलेवन परसेंटेज और C P S C E T F के फाइव ईयर के रिटर्न्स है टू हंड्रेड एंड टेन परसेंटेज। यानी निफ्टी बीस में ऑलमोस्ट आपका पैसा पाँच सालों में दोगुना हो चुका है और C P S C E T F में तीन गुना हो चुका है और इसमें कोविड क्रैश भी इंक्लूडेड है। तो जिन लोगों ने अपने इन्वेस्टमेंट एग्जिट नहीं किए होंगे क्रैश के वक्त, उनको भी पिछले पाँच सालों में काफ़ी अच्छे खासे रिटर्न्स देखने मिले हैं। तो आपको इक्विटी में इन्वेस्ट करते वक्त ये पता होना चाहिए कि आपका टाइम होराइजन आपको लंबा रखना पड़ेगा, तो ही आप ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न जनरेट कर सकते हो। सो अगर आपका टाइम होराइजन पाँच सालों से ज़्यादा का है तो आप इन सारे ETFs को ज़रूर कंसिडर कर सकते हो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए। इनमें से जो भी थीम या फिर जो भी मार्केट कैप के साथ आपका रिस्क प्रोफाइल सूटेबल है, उस ETF को आप कंसिडर कर सकते हो अपने लिए। अगर आपका टाइम होराइजन तीन से पाँच सालों के बीच का है तो उस केस में आप निफ्टी बीस को भी कंसिडर कर सकते हो, उसके अंदर रिस्क कंपैरेटिवली कम हो जाता है बाकी सारे ETF से। अगर डीमैट की बात करें तो मैं आपको बताना चाहता हूँ M-stock ब्रोकर के बारे में। अगर आप M-stock के साथ अपना अकाउंट ओपन करते हो तो आप जीरो ब्रोकरेज का फायदा उठा सकते हो लाइफ टाइम के लिए अक्रॉस ऑल सेगमेंट्स। यहाँ सिर्फ ट्रिपल नाइन रुपीज़ की वन टाइम फी पे करके आपका ब्रोकरेज जीरो हो जाएगा for life. Delivery, intraday, futures and options, currency, mutual funds, कहीं पे भी कोई भी ब्रोकरेज नहीं लगने वाला। यानी आपका लाखों रुपए का ब्रोकरेज सेव हो जाएगा सिर्फ ये ट्रिपल नाइन की वन टाइम फी पे करके, और उसके साथ एडिशनल ट्रिपल नाइन पे करके आपके एएमसी चार्जेस भी लाइफ टाइम के लिए जीरो हो जाएंगे। मतलब ये छोटा सा वन टाइम फी पे करके आपका फ्यूचर में लगने वाला लाखों रुपए का ब्रोकरेज और साथ ही हज़ारों रुपए के एएमसी चार्जेस सेव हो जाएंगे, जो कि काफ़ी बढ़िया बात है किसी भी ट्रेडर और इन्वेस्टर के लिए। अगर आप एमटीएफ फैसिलिटी का यूज़ करते हो Trading के लिए तो M-stock के ऊपर आपको जो ई मार्जिन है उस पर सिर्फ six point nine nine percentage से इंटरेस्ट रेट शुरू होता है, जो वन ऑफ द लोएस्ट है। और साथ ही होल्डिंग पीरियड की भी यहाँ पर कोई लिमिट नहीं है, जो कि काफ़ी बढ़िया बात है। M-stock के ऊपर आपको one click order execution, voice search and pre defined index basket जैसे काफ़ी सारे एडवांस फीचर्स देखने मिल जाएंगे। और अगर ट्रस्ट की बात करें तो M-stock मिराए एसेट कंपनी का वर्टिकल है। मिराए एसेट के बारे में आप सभी जानते हो, काफ़ी पुरानी कंपनी है और काफ़ी बड़ी फाइनेंस कंपनी है। पच्चीस सालों से भी ज़्यादा का वक्त हो चुका है इसको। M-stock ने अपना वन ईयर कंप्लीट कर लिया है एंड एक साल में ही इनका टर्नओवर साढ़े तीन लाख करोड़ से भी ज़्यादा का हो चुका है। इनकी एम टी एफ बुक नौ सौ करोड़ से भी ज़्यादा की है। जो टोटल नंबर ऑफ ट्रेड्स है चौंतीस करोड़ से भी ज़्यादा नंबर ऑफ ट्रेड्स यहाँ पर प्लेस हो चुके हैं आज तक। और साथ ही इनके ऐप की रेटिंग की बात करेंगे तो फोर स्टार रेटिंग है। आज तक जो इन्होंने अपने इन्वेस्टर्स और ट्रेडर्स का ब्रोकरेज सेव किया है वो 145 करोड़ प्लस का है, जो काफ़ी बड़ा अमाउंट है। In total number of users की बात की जाए तो साढ़े आठ लाख से भी ज़्यादा लोग M-stock को यूज़ करते हैं। सो अगर आप अपने लिए एक अच्छा ब्रोकर ढूंढ रहे हो जहां पर आप अपने लाखों रुपए के चार्जेस सेव कर पाओ तो M-stock आपके लिए काफ़ी बढ़िया चॉइस रहेगा। अकाउंट ओपनिंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ज़रूर चेकआउट करना। Now let's discuss about our second category which is sectorial ETFs. Sectorial ETFs वो होते हैं जो पर्टिकुलरली किसी भी एक सेक्टर को ही टारगेट करते हैं और उसी सेक्टर की कंपनीज में अपना पैसा इन्वेस्ट करते हैं। और इनके अंदर जो बेस्ट ऑप्शंस अवेलेबल हैं चलिए वो देखते हैं।
अगर आप पीएसयू बैंक्स के सेक्टर वाले किसी अच्छे ETF में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो उसमें आपके पास बेस्ट चॉइस है पीएसयू बैंक बीज। फार्मा सेक्टर के अंदर फार्मा बीज, ऑटो सेक्टर के अंदर ऑटो बीज ETF है, आईटी सेक्टर के अंदर आईटी बीज, इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर इंफ्रा बीज और बैंकिंग के अंदर बैंक बीज। इन सभी को मैनेज करता है निप्पॉन इंडिया एएमसी। और बात की जाए फाइनेंशियल सर्विसेज सेक्टर की तो जो उसमें अच्छा ETF अवेलेबल है वो है बीएफएसआई, ये मेरा एसेट मैनेज करता है। इन सभी के भी लास्ट वन ईयर के रिटर्न्स अगर आप देखोगे तो मेजोरिटी ऑफ ETFs के रिटर्न्स काफ़ी अच्छे रहे हैं। और सेक्टोरियल ETFs में आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए कि यहाँ पर रिस्क बढ़ जाता है आपका अगर कंपेयर किया जाए इंडेक्स ETF से, क्योंकि यहाँ पर आप पर्टिकुलरली सिर्फ एक सेक्टर को ही टारगेट कर रहे हो। तो अगर उस सेक्टर में थोड़ी बहुत भी उथल पुथल होती है, कोई भी बुरी न्यूज़ आती है, तो उस सेक्टर के सारे ही स्टॉक्स एक साथ डाउन जाएंगे। और सेम चीज़ राइज में भी होगी कि जब वो सेक्टर बढ़ेगा तो सारे स्टॉक्स एक साथ बढ़ेंगे और उसी की वजह से आप यहाँ पर सारे सेक्टर के ETFs के रिटर्न्स के अंदर काफ़ी ज़्यादा वेरिएशन देख सकते हो। इतना ज़्यादा वेरिएशन हमें इंडेक्स ETFs में देखने नहीं मिल रहा था, सबके रिटर्न्स ऑलमोस्ट 50 से 60 परसेंटेज के आसपास ही थे पिछले एक साल के। लेकिन जब बात करते हैं हम सेक्टोरियल ETFs की तो वहाँ पर आपको तभी इन्वेस्ट करना चाहिए जब आपको उस पर्टिकुलर सेक्टर के बारे में ज़्यादा नॉलेज हो। सो जो भी सेक्टर को लेकर आप ऑप्टिमिस्टिक हो एंड आपको फ्यूचर ग्रोथ नजर आती है, उस सेक्टर के ETF को आप कंसिडर कर सकते हो इन्वेस्टमेंट के लिए। एंड टाइम होराइजन की बात करें तो यहाँ पर भी आपका टाइम होराइजन तो लंबा ही होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर कोई गारंटी नहीं है कि ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न्स ही जनरेट करके आप निकलोगे लॉन्ग टाइम होराइजन में, क्योंकि ये इंडेक्स ETF से बिल्कुल डिफरेंट है। सेक्टर्स के अंदर साइकिल चलती है और साइकिल में रिटर्न्स बनते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं पीएसयू सेक्टर की बात करूं तो पिछला डिकेड पीएसयू सेक्टर के लिए काफ़ी बुरा था, बिल्कुल भी रिटर्न्स नहीं जनरेट करके दिए थे उसने इन्वेस्टर्स को। लेकिन पिछले तीन साल में अगर आप पीएसयू सेक्टर का परफॉर्मेंस देखोगे तो उसने बाकी सारे सेक्टर्स को आउट परफॉर्म करा है। तो आपको राइट टाइम पे राइट साइकिल पिक करनी होगी, इसीलिए आपको उस सेक्टर के बारे में अच्छी खासी नॉलेज होनी चाहिए, तो ही आप ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न जनरेट कर पाओगे। Moving on to our next category which is commodity ETFs। ये ETFs पर्टिकुलरली किसी भी कमोडिटी के प्राइस को ट्रैक करते हैं, जैसे कि गोल्ड या फिर सिल्वर। इनमें जो बेस्ट ऑप्शंस हमारे पास अवेलेबल हैं, अगर गोल्ड की बात की जाए तो उसमें gold BeES and gold I ETF, ये दोनों ETF के ट्रेडिंग वॉल्यूम्स काफ़ी अच्छे हैं, तो लिक्विडिटी इशूज़ आपको नहीं आएंगे। पिछले एक साल के रिटर्न्स आप चेकआउट कर सकते हो इन सारे ETFs के। अगर सिल्वर की बात करें तो उसके अंदर जो दो अच्छे ऑप्शंस अवेलेबल हैं वो है सिल्वर बीज और एक्सिस सिल्वर। इनके भी रिटर्न्स आप देखोगे तो ऑलमोस्ट आसपास ही है, ज़्यादा वेरिएशन देखने नहीं मिलेगा आपको। एंड अगर आपको एक पर्टिकुलर कमोडिटीज़ का ओवरऑल सेक्टर ही टारगेट करना हो तो उस केस में आप आईसीआईसीआई के निफ्टी कमोडिटीज़ ETF को कंसिडर कर सकते हो। अब वैसे तो ये भी एक सेक्टोरियल ETF ही हो गया, बट क्योंकि कमोडिटी ETF एक कंप्लीटली डिफरेंट कैटेगरी है, इसलिए मैंने इस ETF को कमोडिटी ETF में इंक्लूड किया है। अब बात करते हैं अगली कैटेगरी के बारे में विच इज ग्लोबल ETFs। अगर आप इंडिया के अलावा बाहर की कंट्रीज में भी पैसा इन्वेस्ट करके अपना पोर्टफोलियो डाइवर्सिफाई करना चाहते हो तो उस केस में आप इन ETFs को कंसिडर कर सकते हो। होते तो ये भी इंडेक्स ETFs ही है, बट ये फॉलो करते हैं कोई ग्लोबल इंडेक्स को।
जैसे कि अगर आपको यूएस मार्केट के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट करके पोर्टफोलियो डाइवर्सिफाई करना है तो उस केस में आपके पास जो अच्छे etf ऑप्शंस अवेलेबल हैं वो है मफांग और मॉन हंड्रेड। ये दोनों ETFs ऐसे हैं जो यूएस की कंपनीज के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट करते हैं। मफांग ट्रैक करता है यूएस के NYSE FANG plus total return index को और मॉन हंड्रेड ट्रैक करता है नैस्डैक हंड्रेड इंडेक्स को। एंड सिमिलरली अगर किसी को जो चाइना का इंडेक्स है हैंगसेंग इंडेक्स, उसमें अपना पैसा इन्वेस्ट करना है तो उस केस में आप कंसिडर कर सकते हो हैंगसेंग बीज ETF. But in my opinion फिलहाल आपको चाइनीज़ ETFs अवॉइड ही करने चाहिए, बहुत ज़्यादा उथल पुथल चल रही है वहाँ के मार्केट्स में, तो मुझे आने वाले दो तीन सालों में भी वहाँ अच्छी खासी ग्रोथ नहीं दिखती है। So you can consider US ETFs अगर आप फिलहाल इन्वेस्ट करना चाहते हो लॉन्ग टर्म के लिए। एंड चलिए अब लास्ट कैटेगरी के बारे में डिस्कस करते हैं, which is debt ETFs। उसके नाम सुनने से पहले गाइस प्लीज़ वीडियो पर लाइक ड्रॉप कर दो अगर यहाँ तक आए हो एंड इस वीडियो से थोड़ी बहुत भी हेल्प हुई हो आपकी। आपके हर एक लाइक कमेंट शेयर से मेरे वीडियोस को काफ़ी ज़्यादा पुश मिलता है, नई ऑडियंस को मेरे वीडियोस रिकमेंड होते हैं, तो प्लीज़ लाइक कर दिया करो। चलिए अब डेट ETFs के अंदर कौन से कौन से अच्छे ETFs अवेलेबल हैं उन सभी के नाम देखते हैं। यहाँ पर मैंने चार सब कैटेगरीज इंक्लूड करी है, bond ETF, G-Sec ETF, HDL ETF और लिक्विड ETF। इन चारों के ही पर्पस डिफरेंट है। बॉन्ड ETF की बात करें तो ये मीडियम टाइम होराइजन के लिए कंसिडर किए जाते हैं, यानी कि दो या तीन सालों का अगर आपका टाइम होराइजन है या फिर उससे ज़्यादा का है, उस केस में आप बॉन्ड ETF कंसिडर कर सकते हो। बात करें जी सेक और H D L E T F की, तो इसके अंदर अगर आपका टाइम होराइजन पाँच सालों से ज़्यादा का होगा तो आपको अच्छे खासे रिटर्न्स देखने मिलेंगे, इन्फ्लेशन को आप अच्छे से बीट कर पाओगे और सेफली बीट कर पाओगे। लिक्विड ETF को मेजरली बैंक के सब्सटीट्यूट की तरह गिना जाता है। जो भी ऐसे ट्रेडर्स होते हैं जिनको अपना एक्स्ट्रा मनी कहीं पार्क करके रखना होता है, या फिर अगर कोई इमरजेंसी फंड है जो आपको सेविंग्स बैंक में नहीं रखना, क्योंकि सेविंग्स बैंक में सिर्फ तीन से चार परसेंटेज ही इंटरेस्ट रेट मिलता है, तो अगर आपको अपना जो भी इमरजेंसी फंड है वो किसी ऐसी जगह पार्क करना है जहाँ पर आप कभी भी रिडीम कर पाओ एंड आपको अपने बैंक से ज़्यादा इंटरेस्ट रेट मिले, तो उस केस में आप लिक्विड ETF को कंसिडर कर सकते हो। यहाँ पर आपको छः से सात परसेंटेज के आसपास एनुअल इंटरेस्ट रेट मिल जाता है और लिक्विड ETF को आप कभी भी रिडीम कर सकते हो, इसमें आपके रिटर्न्स कभी भी नेगेटिव नहीं जाएंगे। बॉन्ड ETF में जो सबसे अच्छा ऑप्शन अवेलेबल है वो है भारत बॉन्ड ETF। वैसे तो ये हर साल ही नया स्क्रिप्ट इशू करते हैं, बट इनमें जो सबसे अच्छे परफॉर्मिंग स्क्रिप्ट्स हैं वो है इनका 431 एंड 433। इनके लास्ट वन ईयर के रिटर्न्स नाइन परसेंटेज के आसपास रहे हैं। अब बात करें जीसेक ETF की, तो ये पर्टिकुलरली सिर्फ जीसेक्स में ही इन्वेस्ट करते हैं। जिनको नहीं पता, जीसेक मतलब होता है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज बॉन्ड। ये बॉन्ड्स भी सरकार हर साल इशू करती है। यहाँ पर आपको फिक्स्ड रेट ऑफ रिटर्न मिलता है, लेकिन टेन्योर काफ़ी लंबा होता है, सात दस बीस सालों तक भी ये टेन्योर जाता है। तो अगर आप एक ऐसे पर्सन हो जिसको गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में इन्वेस्ट करना है, लेकिन आप ये दस साल के टेन्योर के साथ कंफर्टेबल नहीं हो, आपको सिर्फ चार या पाँच सालों के लिए ही गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में इन्वेस्ट करना है, तो उस केस के अंदर आप जी सेक ETFs भी कंसिडर कर सकते हो। वहाँ पर जो बेस्ट चॉइसेस अवेलेबल है वो दो है, निप्पॉन इंडिया का G sec long term gilt ETF और SBI का बेंचमार्क जी सेक ETF।
इन दोनों के स्क्रिप्ट कोड्स आपको दिख रहे हैं और इन दोनों का जो लास्ट वन ईयर का रेट रहा है वो 9.5 परसेंटेज के आसपास रहा है। इतने रिटर्न इन्होंने जनरेट करके दिए हैं। Now moving on to H D L E T F. H D L का मतलब होता है स्टेट डेवलपमेंट लोन्स। ये भी एक तरीके के बॉन्ड ही होते हैं, बट ये इशू करती है स्टेट गवर्नमेंट। जी सेक इशू करती है हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट और जो एच डी एल होते हैं वो इशू करती है स्टेट गवर्नमेंट। और यहाँ पर भी इंटरेस्ट रेट फिक्स्ड होता है, टेन्योर लंबा ही होता है। तो अगर आपको शॉर्ट टाइम होराइजन के लिए इन्वेस्ट करना है ऐसे बॉन्ड्स के अंदर, तो उस केस के अंदर जो बेस्ट ETFs आपके पास अवेलेबल हैं वो है Nippon India Nifty H D L E T F। इसका लास्ट वन ईयर का इंटरेस्ट रेट रहा है seven point eight percentage. And अब बात करते हैं लास्ट लिक्विड ETFs के बारे में। तो यहाँ पर तीन अच्छे ऑप्शंस अवेलेबल हैं आपके पास। इसके अंदर आप overall yearly interest rate five percentage से सेवन परसेंटेज के आसपास एक्सपेक्ट कर सकते हो। और जो तीनों ETFs मैं यहाँ पर आपको सजेस्ट कर रहा हूँ, इन तीनों का ही इंटरेस्ट पे आउट डिफरेंट है, मतलब अलग-अलग तरीके से ये अपना इंटरेस्ट पे करते हैं। तो इसके बारे में आप थोड़ा सा खुद से रिसर्च करना कि कौन से ETF में किस तरीके से आपको इंटरेस्ट मिल रहा है। डेट ETFs के बारे में तो हमने इस वीडियो में जान लिया, लेकिन अगर आप इंडिविजुअली बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करना सीखना चाहते हो कि किसी भी कॉर्पोरेट बॉन्ड या फिर गवर्नमेंट बॉन्ड्स के अंदर कैसे इन्वेस्ट करते हैं, इसके बारे में आपको पूरी जानकारी चाहिए तो मैं जल्दी एक डिटेल वीडियो प्लान कर रहा हूँ। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। एंड अगर वो वीडियो अब तक पोस्ट हो चुका होगा तो मैं आई बटन पर लिंक ज़रूर डाल दूंगा, आपको लिंक मिल जाएगा आई बटन पर। अगर कोई पॉइंट रह गया हो मुझसे तो कमेंट में ज़रूर बताना, आपका वैल्यूएबल ओपिनियन एंड फीडबैक आप कमेंट में शेयर कर सकते हो। अगर अब तक आपने मेरा Telegram Channel ज्वाइन नहीं किया है तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जाकर ज़रूर ज्वाइन कर लेना। वहाँ पर मैं स्मॉल केस रिलेटेड सारी updates, investing updates, video updates, साथ ही अगर मुझे कोई फीडबैक चाहिए होता है किसी भी चीज़ को लेकर आप लोगों से, वो सारी चीज़ें मैं वहाँ पर शेयर करता हूँ। तो अगर मुझसे पर्सनली कनेक्ट करना चाहो तो मेरा Telegram Channel ज्वाइन कर लो, साथ ही जाकर मुझे इंस्टाग्राम पर भी आप फॉलो कर सकते हो। और M-stock ब्रोकर चेकआउट करना मत भूलना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। And that's it for today's video. I will see you guys in the next video. तब तक take care and bye bye.
Investments in securities markets are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.
के रिटर्न्स देखोगे तो वो काफ़ी ज़बरदस्त।